DAV स्टाफ रिक्रूटमेंट जो अभी चल रहे हैं, सीबीटी क्वालिफाइड कैंडिडेट जो अभी फॉर्म फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, Interview Demo के लिए उनको बुलाया जा रहा है अलग अलग जगहों पे जहां जहां आपने अप्लाई किया था। तो उसमें उस Process में अभी हम लोग के पास एक माइंड में क्वेश्चन आता है कि Project School और Non Project School में डिफरेंसेस क्या है, उन Project में जाना सही है या Non Project में जाना सही है। प्लस में एक और क्वेश्चन हमारे पास ये आ रहे हैं कि जो कैंडिडेट fresher हैं, that means कि उन्हों उनके पास किसी तरह कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो उन कैंडिडेट को नहीं रखा जा रहा है, जैसा कि आपने थंबनेल्स भी देखा होगा। तो वो कैंडिडेट अब क्या करेंगे, उनको कैसे वहाँ पे अपॉइंट किया जाएगा, कैसे उनको रखा जाएगा, है ना, और प्लस में अब उनको आगे क्या करना है, Next Process है क्या। तो इस वीडियो में आपको ये सब सारा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। प्लस में अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Telegram चैनल से आप जरूर जुड़ जाइएगा। और जो भी कैंडिडेट जिनका सिलेक्शन हो चुका है DAV, तो वो भी कैंडिडेट आप जुड़े रहिए, क्योंकि उस जब भी आप सीबीएसई से सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पे ट्रेनिंग करवाया जाता है, इन हाउस ट्रेनिंग, और उसके बाद ऑनलाइन ट्रेनिंग भी होता है। तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे हम लिंक, जिसके थ्रू आप ट्रेनिंग कर सकते हो। 25 ट्रेनिंग्स होते हैं वन ईयर्स में, तो वो वो चीज़ के लिए भी आपका अब जब जाएंगे तो आपको सारा चीज़ पता चल जाएगा, है ना। तो आप जुड़े रहिए, Telegram चैनल से जुड़ जाइए, वैकेंसीज के बारे में आपको बताते हैं कहाँ कहाँ वैकेंसीज आ रही है, है ना। तो अभी हम लोग देखेंगे, फर्स्ट में हम लोग जानेंगे Project School और Non Project School होते क्या है। तो देखिए DAV जो है ना, DAV एक संस्था से चलती है, ये चीज़ हम लोग को पता है। तो उसी बीच में हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं, एक Project होता है, एक Non Project होता है। तो पहले हम आपको बताएंगे कौन से स्कूल आपके लिए बेटर होगा। तो बेटर कहने का मतलब ये चीज़ Project School होगा, Non Project नहीं होगा बेटर। मतलब ये भी अच्छा है, खराब नहीं है, लेकिन दोनों में कंपेरिजन करेंगे तो आपका Project School है। Project कहने का मतलब ये चीज़ कि ये किसी के फंड के थ्रू, किसी के ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू चलती है ना, मतलब ये किसी दूसरे पे डिपेंड रहता है और इसमें और भी लोग आ, आ, रहते हैं, मतलब ऑर्गेनाइजेशन एक संस्था के थ्रू चलती है, ठीक है। तो इसमें मतलब जाना आपके लिए सही रहेगा इसलिए क्योंकि इसमें अदर के थ्रू भी हेल्प है, प्लस में स्टूडेंट्स के थ्रू भी, स्टूडेंट तो आ ही रहे हैं, है ना। जैसे इसमें एक सीसीएल का भी आता है, तो सीसीएल वाला भी स्कूल अच्छा रहता है, उसमें आपको रहने के लिए एकोमोडेशन वगैरह, फूडिंग फूडिंग के लिए हम नहीं कह सकते, लेकिन रहने के लिए आपको दिया जाता है। तो ये जो संस्था के थ्रू है, जिस जो फंड किसी और के थ्रू होता है, तो वो फंडिंग किसी और के थ्रू हो रहा है, तो यहाँ पे एक तरह से हेल्प मिल जाता है अदर्स के थ्रू, अदर्स ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। तो इसके इसके लिए हम यहाँ पे हम कह सकते हैं कि आपका जो स्कूल जो होगा बेटर स्कूल आपका Project होगा। Non Project कहने का मतलब ये खुद पे डिपेंड रहता है, मतलब जो स्टूडेंट से पैसा आ रहा है बस उसी पे। तो इसमें आपको जो सैलरी होगा ना, सैलरी उतना अच्छा नहीं होगा। तो आप इसको पता कैसे करेंगे कौन Project होगा कौन Non Project होगा। तो Project कहने का मतलब आप वहाँ पे जहाँ जहाँ पे भी अप्लाई कर रहे हैं वहाँ से आप पूछ लीजिए, कॉल करके पूछ लीजिए कि Project School है या Non Project School है, वो सिंपली बता देंगे। कोई भी कहाँ पे कहीं पे भी वर्क कर रहे हैं उनसे आप पूछेंगे तो श्योरली वो बता ही देंगे आपका कि ये Project है या नॉन। अब ऐसा नहीं कि आपका Non Project है तो खराब है, खराब नहीं होता, वो भी अच्छा है क्योंकि DAV है तो DAV सही है। लेकिन दोनों में डिफरेंस की बात करें और दोनों में कंपेरिजन की बात करें तो आपके लिए बेटर होगा Project School. अगर Project मिल रहा है तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि fresher कैंडिडेट के बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन थे। अब fresher कैंडिडेट क्या है कि इनको स्कूल्स में जा रहे हैं तो उनको Interview नहीं देने दिया जा रहा है, इवन कि उनको मतलब अच्छे से Interview नहीं लिया जा रहा है, Demo भी लिया जा रहा है तो आधा अधूरा करके छोड़ दिया जा रहा है। पता नहीं ऐसे डीएवी वाले क्यों कर रहे हैं, हमको तो समझ ही में नहीं आ रहा है। क्योंकि जो भी कैंडिडेट है सीबीटी क्वालिफाइड है, आपने CBT EXAM लिया है तभी वो गए हैं, क्वालिफाइड हुए हैं, प्लस में उनका खर्च भी हुआ आने जाने में, पैसा भी आपको ये फॉर्म फिलअप करने में लगा था। तो इसमें बहुत कैंडिडेट ऐसे हैं कि दूर दूर भी फॉर्म को अप्लाई किया और फिर वहाँ भी गए, उतना ज़्यादा खर्च करने के बाद भी उनको Demo तक नहीं लिया जा रहा है। एक क्या होता है कि जैसे कि हम Demo अच्छा से दिए, सारा कुछ अच्छा से हो गया, तो होने के बाद एक उम्मीद रहता है। देखिए रिजल्ट फेल पास वो आता ही है, बट आपको एग्ज़ाम ही नहीं लिया जाए तो वो ख़राब लगता है सभी को, सभी स्टूडेंट्स को। आपसे लेकर अगर वो रिजल्ट में नहीं देंगे वो अलग मैटर है, वो उनका मैटर है कि आपको सेलेक्ट करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन वो सेलेक्ट करने से पहले ही वो Demo ना ले ले रहे हैं सही से, ना ही वो Interview ले रहे हैं, तो ये सब गलत चीज़ है, किसी भी एंगल से ये मतलब सही नहीं है। तो ऐसे कैंडिडेट को मतलब पहले तो देखा जाता है कि जो fresher कैंडिडेट है वो जा रहे हैं तो उनका Interview लीजिए आप, अच्छे से Demo लीजिए। अगर वो जो एग्जिस्टिंग कैंडिडेट है ऑलरेडी उनसे अच्छा है तो आप उनको रखिए, क्योंकि यहाँ पे एजुकेशन देना है ना, ऐसा नहीं कि जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट है, ऐसा थोड़ी कि एक्सपीरियंस कैंडिडेट है तो वो मतलब अच्छा ही होंगे, ऐसा थोड़ी ना है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो जो fresher कैंडिडेट हैं वो अच्छे होते हैं, उनका सारा नॉलेज होता है, सब कुछ होता है, अच्छा रहता है, ऐसा नहीं कि उनके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो उनको नहीं रखा जाएगा। तो फर्स्ट में हम बस आपको ये बताएंगे कि जो भी कैंडिडेट डीएवी में पहले से वर्क कर रहे हैं तो उनको तो थोड़ा तो प्रेफरेंस आपसे ज़्यादा दिया ही जाएगा। तो इसके लिए आप माइंडसेट करके रखिए, क्योंकि आप खुद आप सोचिए कि जैसे आप कहीं पे भी वर्क कर रहे हो, अगर कोई अदर बाहर से आकर उनको रख लिया जाता तो आपको वहाँ पे लगेगा कि नहीं हम ऑलरेडी यहाँ पे वर्क कर रहे हैं, इतना दिन टाइम दिया और हम ही को नहीं यहाँ पे दिया जा रहा। तो एक तरफ से ये देखा जाए तो उनके लिए ठीक है, बट अगर जो सीट बच जा रहे हैं तो उसमें सीट में क्या है कि पहले फिर fresher कैंडिडेट को देना चाहिए। और ये देना देने का मतलब ये चीज़ कि आपको पहले तो Demo और Interview अच्छे से ले, ठीक है, उसके बाद रिजल्ट ना दे दे वो उनका मर्जी, लेकिन Demo Interview वहीं से आप डीमोटिवेट कर दे रहे हैं। फिर क्या होता है कि ये फीडबैक सही नहीं जाता है, फिर कैंडिडेट ये CBT EXAM देंगे ही नहीं, क्योंकि उनको लगेगा कि जब हम fresher हैं तो हम कहीं कहीं वर्क भी नहीं किए हैं तो मेरा होगा ही नहीं, तो CBT EXAM देने से क्या फ़ायदा, झूठ क्या। और इतना टफ एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम टफ प्लस में Interview टफ हो रहा है, ऐसे तो गवर्नमेंट जॉब के लिए अगर आप लोग तैयारी करें कहीं भी टीचर्स के लिए तो आपका हो जाएगा। तो हम तो सजेस्ट यही करेंगे कि अगर आप कहीं गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपके पास सारा क्वालिफिकेशन है, तो आप गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन के केवीएस हो गया, एनवीएस हो गया, ये सब ज़्यादा बेटर है आपके लिए, ठीक है। डीएवी अल्टरनेट है, प्राइवेट स्कूल में अच्छा मानी जाती है इसीलिए, लेकिन अब ये भी हमको सही नहीं लगने लगा है क्योंकि यहाँ पे भी थोड़ा सा इधर उधर होने लगा है, है ना।
तो fresher कैंडिडेट अभी क्या करेंगे, तो देखिए उन लोग वन ईयर का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं मिनिमम। अब वन ईयर का एक्सपीरियंस उन लोग के पास आएगा कहाँ से, क्योंकि अभी अगर कोई भी नॉर्मल स्कूल में जाते हैं तो क्या करेंगे कि एक साल के बाद उनका वैलिडिटी खत्म हो जाएगा पैक का, तो जब वैलिडिटी खत्म हो तो फिर से देना पड़ेगा। तो हाँ, ये चीज़ आप माइंड सेट कर लीजिए कि एक बार और आपको एग्जाम देना होगा। और अभी कहीं पे आप बैठे हुए हैं तो आप प्लीज़ जाइए कोई प्राइवेट स्कूल में और प्राइवेट स्कूल में आप ज्वाइन हो जाइए और ज्वाइन कर लीजिए वहाँ पे, ताकि आपको एक्सपीरियंस हो जाए और वहाँ से कुछ सर्टिफिकेट वगैरह लीजिए। और एक प्रोसेस आपका क्या है कि जो fresher कैंडिडेट है उनको तो फिर से एक बार और एग्जाम देना ही होगा, क्योंकि अभी तो हो नहीं रहा है। जहाँ हो जा रहा है एक जगह ही, आप ऐसा नहीं कि एक जगह अप्लाई किए वहाँ नहीं हुआ तो आप फिर दूसरा जगह नहीं अप्लाई करेंगे। आप सभी जगह अप्लाई कीजिए, जितने भी आपको लग रहे हैं जहाँ जहाँ वैकेंसीज आ रही है आप सब जगह अप्लाई कीजिए। ऐसा हर एक जगह नहीं है, सभी डीएवी में ऐसा नहीं हो रहे हैं कि जो एग्जिस्टिंग कैंडिडेट है उन्हीं को लिया जा रहा है, fresher को भी रखा जा रहा है, ऐसा नहीं, लेकिन मोस्टली केसेस में देखा जा रहा है कि जो एग्जिस्टिंग कैंडिडेट है उनको ही रखा जा रहा है और सीट फुल हो जा रहा है, तो ये जो बाहर से जो कैंडिडेट आ रहे हैं उनको एकदम प्रेफरेंस नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। तो आप और भी जगह अप्लाई कीजिए, कहीं ना कहीं आपका हो जाएगा। और डीएवी स्कूल में अभी बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है, अभी आते रहेंगे, एक वैकेंसीज गया और भी वैकेंसीज आएंगे, अभी सीट खाली होगा तो फिर से वैकेंसीज निकलेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप Telegram पे जुड़े रहिए, हम आपको तो बताएंगे ही, है ना। तो नेक्स्ट प्रोसेस, अगर आप कहीं नॉर्मल बैठे हुए हैं तो कोई भी स्कूल आप ज्वाइन कर लीजिए, तो आप वहाँ पे जाके कह सकते हैं कि हाँ हम यहाँ पे भी पढ़ा रहे हैं। आपके पास सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा तो भी आप वहाँ पे लिख सकते हैं कि हम यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, तो उससे थोड़ा सा ज़्यादा प्रेफरेंस आपको मिलेगा। तो यही मेरा सजेशन था आज का। अगर आप वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी पता चल सके। और, और किसी तरह का जानकारी चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा। Bye, take care everyone.